अस्वाम को फ्रेंट्स मेरे नाल सभांदारी का और आप देखने है लेट संकवर तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे के फाइवर एक्चुली वर्क किस तरीके से करता है फाइवर किस तरीके से लोगों को ओर्डर्स देता है और क्या उसकी फाइवर की प्रियर करता है इसके इलावा हम यह बात करेंगे के फाइवर किस सरीके से जो हाइव प्राइज वाली गिक्स होती है उनको प्रमोट करता है और जो जो कम प्राइस वाली गिक्स होती है उनको प्रमोट क्यों नहीं करता उसकी क्या रीजन्स है और फाइवर किन-किन प्लाटफॉम पर आपकी गिक्स को प्रमोट करता है आपको तो यह लगता है कि फाइवर सिर्फ और सिर्फ फाइवर के ओपर जो डारेक्ट क्लाइंट्स आ रहे हैं उसी शाप पॉट्स मिलते हैं लेकिन आथा नहीं है तो हमी सारी चीज़े इस वीडियो के अंदे डिस्स करेंगे तो इस वीडियो के अंदे तक देखना मन भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्स्राइब कर लें क्योंकि मैं इस तरह की बहुत सारी वीडियो ले के आता हम मुझे इंस्टाग्राम पे भी या फॉलो कर सकते हैं क्योंकि मैं उसकी स्टोरी के अंदर काफ सारी इंफ्रमेशन वीडियो डालता रहता हूं और जो अपडेट्स होती है वह आप देख सकते हैं तो पहले नंबर पे हम यह डिस्स करेंगे कि Fiverr न्यू टिक्स को कैसे पर्मोट करता है आपने अकसर देखा होगा कि आप वाहर के उपर लोगो डिजाइन या कोई भी हम पॉइबर के तोर पर लोगो डिजाइन ले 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 लें या वर्डप्रेस ले ले लेते हैं और इन सब के अंदर opportunities equally divided होती है लेकिन आप ये देख लेएं कि जो level 1 seller है उसको new seller से ज़्यदा opportunities मिलेंगी level 2 seller को level 1 से और ऐसे ही top operated seller को opportunities, search opportunities जो होती है जैसे कि आपको नज़र आते हैं जब आप search करते हैं तो नया seller भी उपर आ रहा होता है आप ये सोचते हैं कि नया seller ओपर क्यों आ रहा है उसकी रीजन यही होती है कि Fiverr equal distribute करता है हर seller को equal opportunity देता है कि वो search results के नदे नज़र आए क्योंकि वरना अगर ऐसे equal opportunities ना देता होता तो जो top rated seller है वो हमेशा पहली line में ही आपको show होता है अचा तो बात करते है कि Fiverr जो आपको orders मिलते हैं क्या वो सिरफ Fiverr पे जो direct clients आ रहे होते हैं वहीं से order मिल रहे होते हैं या Fiverr कहीं बाहर भी promotion करता है उसके बारे मैं आपको यह बताता हूं कि Fiverr बाहर भी promote करता है जैसे facebook ads प्रमोट करता है email marketing करता है Fiverr की email marketing बहुत ज़्यदा powerful है मुझे जो अकसर orders मिलते हैं वो email marketing के through मिलते हैं मतलब कि Fiverr खुद email marketing कर रहा होता है हमारी gigs की अब उसमें यह होता है कि Fiverr email marketing या facebook ads से जो क्यों चलाता है उसकी reason क्या है उसकी reason यह है कि जैसे आप लोग अपने जब कोई business start करते है तो उसकी advertisement करते हैं लोगों तक उसको पहुंचाते है तो आप यह सोचने की बात है कि Fiverr किन gigs को promote करता है तो उसकी मैं आपको reason बताता हूँ कि Fiverr जो high price gigs होती है उनको promote करता है for example 100 dollar, 150 dollar इस साना की gigs होती है मतलब कि 50 dollar से अबफ भी हो सकते हैं लेकिन ज्यादा तर mostly chances यह होते हैं कि 150, 100, 100 से अबफ जितनी भी gigs होती है उनको promote करता है उससे यह है कि जब आपको 150 dollar का order मिलता है या 100 dollar का order मिलता है तो उसमें Fiverr का commission होता है वो जैदा होता है क्योंकि जब आपको 100 dollar या 150 dollar का order मिलता है तो उसमें Fiverr का profit 20% जएदा होगा अगर आप वो 5 dollar वाली gig को promote करेगा तो उसमें उसका 1 dollar उसे मिलने है तो इसलिए Fiverr 5 dollars वाली gig जितनी भी होती है उनको marketing के थूह promote नहीं करता है अगर करता भी है तो वो बहुत कम पैसे करता है क्योंकि उससे उनको जो profit है वो बहुत कम मिलता है इसलिए मैं हमेशा suggest करता हूँ कि आप high-priced gig बनाएं आपकी service कुछ ऐसी होनी चाहिए मतलब कि जो आपके competitors हैं उनमें कम price होनी चाहिए आपकी for example गोई 150 dollar पे sale करना है तो आपकी जो gig होनी चाहिए वो 140 पे होनी चाहिए 130 पे होनी चाहिए लेकिन आप मैं suggest यह करता हूँ कि 5 dollar वाला काम कभी नहीं करना चाहिए अगर वो 5 dollar वाला काम आपका सिरफ और सिरुफ करने पे 5 minute लग रहे है तो फिर समझाती कि आप Fiverr पे 5 dollar का काम करें लेकिन अगर उस पे आपका time भी ज़्यादा लग रहा है और फिर भी आप 5 dollar पे वो काम कर रहे हैं तो मैं suggest करूँ कि आप वो काम ना करें अपने skill increase करें कोई ऐसा skill सीखें जिससे आपको ज्यादा price वाले orders बिलें और इस वरे से new sellers को जो new लोग Fiverr पे आ रहे होते हैं मैं उन्हें encourage करता हूं कि वो start Fiverr से ही लें उसकी reason यह है कि Fiverr पे opportunities equal divide होती है अगर आपकी description आपके title आपका ये दोनों चीज़ें आपकी अच्छी है तो Fiverr के सामने आपकी geek को रख देता है तो अगर wire को पसंद आ दिये तो तभी आपकी geek को purchase करता है तो आपने कोशिच ये करनी है कि description पे बहुत ज़्यादा focus करना है क्योंकि description एक वाहिए चीज है जिससे आपको orders मिलते हैं आप client को वह समझने के वह एक magnet है आपका orders को capture करने के लि वीडियो डेली वेसिस पर लेके आता रहे तो थेंक्यू आलाहाफिस